Hello, welcome back, welcome to Engineers platform. Hello guys, आज का डिस्कशन है मेरा moving iron iinstrument. ये जो हमने पढ़ा था इससे पहले आप देखोगे तो पीएमएमसी के बाद जो हमने पढ़ा एडी टाइप, अब उसके बाद मूविंग आयरन, इस तरीके से हम लगातार सीरीज में चल रहे हैं कि किस पैटर्न से मुझे पढ़ना था। चलिए अब हम यहाँ देखते हैं moving iron iinstrument जा रहे हैं। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें बहुत बच्चों को कन्फ्यूजन होता है, है ना। पीएमएमसी सब पढ़ लेते हैं, शुरुआत का टॉपिक होता है तो बहुत अच्छे से पढ़ लेता है, फिर एडी टाइप पढ़ता है और एमआई तक जाते जाते चीज़ों को कहीं ना कहीं कंफ्यूज करना शुरू कर देता है, क्योंकि यहाँ पे दो टाइप होते हैं, किस में स्प्रिंग लगता है, किस में डैम्पिंग कंट्रोलिंग टॉर्क लगता है, किस में कौन सा डैम्पिंग यूज होता है। तो यहाँ पे कंफ्यूज करते हैं और लोग एक ही चीज़ को पढ़ा के अब बोल देता है बाद में कि ये रिपल्सन टाइप है, तो वहाँ भी चीज़ें कहीं ना कहीं रह जाती हैं। और ना ही हम क्लियर में बीटेक से इसको अच्छे से पढ़ते हैं, ना ही डिप्लोमा में बहुत अच्छे से कोई पढ़ाता है। तो चलिए हम यहाँ पे देखते हैं moving iron iinstrument. सबसे पहले नाम ही है, नाम से समझिए, मूविंग आयरन मतलब ऐसा एलिमेंट, ऐसा इंस्ट्रूमेंट जिसमें आयरन क्या कर रहा होगा, मूव कर रहा होगा। आयरन क्या कर रहा होगा, मूव कर रहा होगा। ऑब्वियसली अगर आयरन मूव कर रहा होगा तो उस इंस्ट्रूमेंट को बोलते हैं मूविंग आयरन। अब यहाँ पे कंफ्यूज के बारे में होता है मूविंग कॉइल और मूविंग आयरन। तो मूविंग कॉइल जब भी बोलता है तो पीएमएमसी है, परमानेंट मैग्नेट मूविंग कॉइल, और जब भी मूविंग आयरन बोलता है तो एमआई इंस्ट्रूमेंट है, moving iron iinstrument. क्लियर, यहाँ पे कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। इन चीज़ों को बहुत अच्छे से समझेंगे हम कंस्ट्रक्शन में, एनिमेशन के वीडियो अभी करूंगा तो कंस्ट्रक्शन वाइज उसको बहुत अच्छे से समझेंगे, क्योंकि ये बोर्ड तो 2D होता है तो हम बहुत अच्छे से नहीं समझ पाएंगे। एनिमेशन जस्ट आपको अभी आपको प्रेजेंट कर रहा हूं। पहले समझिए, एमआई इंस्ट्रूमेंट भी जो यूज किए जाते हैं ये एसी और डीसी दोनों को मेजर करता है। क्लियर। नेक्स्ट, ये एमीटर और वोल्टीमीटर के लिए एप्लीकेबल होते हैं इस टाइप के एमीटर, लेकिन वाट मीटर के लिए एडी टाइप इंस्ट्रूमेंट हमारा मोर सुटेबल है, वो भी है ना, मतलब वो तीनों को मेजर कर लेता है। यहाँ पे ये चीज आई। जैसा कि मैं हमेशा से जो भी इंस्ट्रूमेंट पढ़ा हूँ उसमें उसके कंस्ट्रक्शन को डिस्कस किया हूँ, वर्किंग को डिस्कस किया हूँ और उसके टॉर्क इक्वेशन को डिस्कस किया हूँ, तो इसमें भी सेम पैटर्न को हम फॉलो करेंगे। जैसे ही मैं ये सब पैटर्न फॉलो करने जाता, लेकिन एक चीज देखा गया कि moving iron iinstrument दो प्रकार से बनाए जा सकते हैं। एक होता है Attraction type, दूसरा होता है रिपल्सन टाइप। एक होता है Attraction type, जैसे जैसे नाम बोल रहा है ना वैसे वैसे काम चल रहा है इसका, क्लियर ना। एक होता है Attraction type, दूसरा होता है रिपल्सन टाइप। नॉर्मली Attraction का मतलब है अट्रैक्ट कर रहा हूं, खींच रहा हूं, दो अपोजिट चीजों को एक दूसरे में खींच रहा हूं, that is attraction type. और रिपल्सन टाइप की दो ऐसी चीजें पोलैरिटी सेम होता हो तो आपस में क्या कर रहा होगा, रिपेल कर रहा होगा। वहां लड़का लड़की तो नहीं होगा ना, वहां पर तो ये होगा जब हम इस चीज की इंस्ट्रूमेंट की बात करें, या तो मैग्नेट की सेम पोलैरिटी होगी तो वो रिपेल करेगा, अपोजिट पोलैरिटी होगी तो अट्रैक्ट करेगा। यहाँ पे इस चीज का रिलेशन है, कोई क्लियर। तो चलिए Attraction type में पहले इस चीज को देखते हैं, फिर एनिमेशन आप बहुत अच्छे से समझ जाएंगे। Attraction type के लिए क्या है, यहाँ पे देखिएगा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट बनता है, कौन सा इंस्ट्रूमेंट वर्टिकली यूज किए जाते हैं, कौन सा हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली यूज किए जाते हैं। तो ये सब चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए बारीकी से समझिएगा, एकदम एक एक चीज़ को ध्यान से समझिएगा। यहाँ पे Attraction type के अंदर क्या होता है, देखिए ये कॉइल है, इसको हम कहते हैं ये फिक्स्ड होता है, फिक्स्ड कॉइल रखे जाते हैं, है ना। लेकिन इस कॉइल के ऊपर कोई आयरन नहीं रखा जाता, इसके अंदर जो है ऐसा नहीं कोई लोहा पे हम इसको वाइंड कर रहे हैं, इसको हमेशा क्या किया जाता है, किसी ऐसे ही हवा में ही वाइंड किया जाता है, जिसको वो एयर कोर बोला जाता है। क्या बोला जाता है, एयर कोर। अब एयर कोर के लिए जरूरी नहीं हवा में ही हो, इसके नीचे चाहे तो आप प्लास्टिक, एक हार्ड प्लास्टिक को ऊपर वाइंडिंग कर सकते हो, वो भी एयर कोर ही कहलाता है, क्योंकि वो मैग्नेटिक बिहेवियर में शामिल नहीं होता है। चलिए, तो इसका मतलब एयर कोर होते हैं। क्या क्या होता है पहले कंस्ट्रक्शन वाइज हम देख लेते हैं, है ना। एयर कोर होते हैं तो फिक्स्ड कॉइल होता है, और दूसरा क्या होता है, यानी कॉइल एक ही है, फिक्स्ड कॉइल को दो भागों में बांट दिया जाता है, और एक होता है सॉफ्ट आयरन पीस जो मूव करने के लिए, वर्किंग हम समझेंगे। ये है लोहा, यही है आयरन, ये है आयरन जिसको बोला जाता है सॉफ्ट आयरन। क्या बोला जाता है, सॉफ्ट आयरन। और ये सॉफ्ट आयरन कैसे बनता है जी, आयरन सुना है, सॉफ्ट आयरन का मतलब क्या होता है, उसके अंदर कुछ ऐसे आप चीज मिक्स कर दो जिससे वो एलॉय बन जाए और सॉफ्ट होता है। जैसे सिलिकॉन स्टील, हम ट्रांसफार्मर की बात करते हैं तो सिलिकॉन स्टील में क्या होता है, वहाँ पे सिलिकॉन मिक्स किए जाते हैं सॉफ्ट बनाने के लिए, और हिस्टेरिसिस लॉस भी उससे कम होता है, है ना, और एडी करंट को भी कम करने के लिए सिलिकॉन का यूज करते हैं। चलिए वही तरीके से यहाँ पे इसको सॉफ्ट बनाने के लिए देखिए NI, आप कह सकते हो निकेल और आयरन का एलॉय कॉम्बिनेशन है। कई बार एग्जाम में पूछता है सॉफ्ट आयरन जो इंस्ट्रूमेंट में यूज किए जाते हैं वो किसका कॉम्बिनेशन होता है, निकेल और आयरन के एलॉय होते हैं, जिसको सॉफ्ट आयरन बोला जाता है, ठीक है। तो ये इनके बीच क्या होता है, एडजस्ट होता है इंस्ट्रूमेंट। आप बहुत अच्छे से देखना, पहले इन चीज़ों को पहले समझ लो, फिर इसका मैं आपको कंस्ट्रक्शन दिखाऊंगा तो वर्किंग फिर आपका साथ साथ हो जाएगा। तो अट्रैक्शन में क्या होता है यहाँ पे समझिएगा, ये चीज़ें आपको, ये यहाँ पे रिवेट से टाइट होता है, यहाँ पे रिवेट होता है, और ये घूमने के लिए फ्रीली मूव करने के लिए क्या होता है, इंडिपेंडेंट होता है। यहाँ पे रिवेट होता है और ये आसानी से मूव कर सकता है, और ये चाहे इधर उधर जा सकता है। क्लियर। तो जाएगा तो ये पॉइंटर क्या करेगा, रिफ्लेक्ट करेगा। एक चीज़ और देखने को यहाँ मिल रहा है आपको, ये स्केल दिखाया गया कैसा, नॉन यूनिफॉर्म, जिसको हम आगे डेरिवेशन के थ्रू आपको दिखाएंगे कि नॉन यूनिफॉर्म ही आता है। अगर आप कोई चीज़ को मेजर करना होगा तो इन दोनों जगह पे आपको क्या करना पड़ेगा, सप्लाई देना पड़ेगा, प्लस माइनस, यानी डीसी में भी काम करता है और एसी में भी काम करता है, ठीक है। सिमिलरली रिपल्सन टाइप की अगर कोई बात करता है तो रिपल्सन टाइप अरेंजमेंट में क्या होता है, यहाँ देखिएगा, एक सिलेंडर का होता है कोई आयरन का नहीं, प्लास्टिक का ही होगा, उस पर हम क्या करते हैं, वाइंडिंग लपेट देते हैं और यहाँ पे दो बार ले आते हैं। अगर इसको सप्लाई दिया जाए तो अंदर में रहता है यहाँ भी सॉफ्ट आयरन, देखो यहाँ भी क्या है, सॉफ्ट आयरन, यहाँ भी है सॉफ्ट आयरन, आयरन पीस है, यहाँ भी क्या है, आयरन पीस है। क्लियर। अगर ये आयरन पीस है, आप समझिएगा, दो लोहे हैं तो कोई अट्रैक्शन रिपल्सन नहीं होगा, लेकिन जब इसके ऊपर वाइंडिंग किया होगा, अंदर में वो है, तो सोचो जब यहाँ पे करंट जाएगा यहाँ से तो ये मैग्नेटिक फील्ड बनाएगा, एक एन पोल और दूसरा क्या बनाएगा, एस पोल, और एन पोल एस पोल बनाता है तो यहाँ पे क्या होता है, एक जगह एन और यहाँ भी एस, और यहाँ भी जब ये पोलैरिटी है सब जगह का, ये यहाँ एन है तो हर जगह एन है, यहाँ भी क्या बनाएगा एन, यहाँ बनाएगा एस। अब समझो क्या होता है, एक को फिक्स कर दिया जाता है, एक सॉफ्ट आयरन को क्या कर दिया जाता है, फिक्स्ड, और दूसरे को क्या कर दिया, छोड़ देते हैं मूवेबल, ताकि मूव कर पाए। अब देखो जब दोनों को फिक्स कर दिया गया, इसको थोड़ा इसको टाइटली एकदम टाइट कर दिया जाता है, ठीक है, और इसको थोड़ा लूज छोड़ दिया जाता है, यहाँ बिल्कुल कोई रिवेट ही नहीं है। अगर जैसे ही सप्लाई दोगे तो इस फोर्स के कारण यहाँ देखिए एस पोल और एस पोल के कारण क्या होगा, रिपल्सन, एस पोल एस पोल के कारण क्या होता है, रिपल्सन। और जब रिपल्सन होगा तो ये इसको धकेलेगा, इससे पॉइंटर अटैच है तो ये आगे डिफ्लेक्ट होगा, टीडी डिफ्लेक्टिंग टॉर्क, क्लियर ना। तो यहाँ से ये चीजें आपको पता चल जा रहा है। अब देखिए तो ये है आपका रिपल्सन टाइप, ये है अट्रैक्शन टाइप। यहाँ अट्रैक्ट कैसे करता होगा कंस्ट्रक्शनली अभी बहुत अच्छे से दिखाऊंगा मैं। यहाँ पे देखिए जब आपने सप्लाई दोगे तो ये एक जगह एन पोल बनेगा, एक जगह एस पोल बनेगा। अब देखो ये लोहा अगर मान लिया ऐसे ही लूज मोशन यहाँ पे ऐसे रखा हुआ है, ठीक है, अगर ये हवा से जाएगा फ्लक्स तो जाएगा ना, एन पोल एस होगा तो फ्लक्स जाएगा। जब फ्लक्स जाएगा, आप देखिए जब फ्लक्स जाएगा तो यहाँ क्या हुआ, हवा ज़्यादा है, एयर है रास्ते में, यहाँ भी एयर है, तो हमेशा कोई भी फ्लक्स क्या करता है, हम कहाँ से गुजरे हैं जी, लोअर रिलक्टेंस पाथ से। कोई भी फ्लक्स क्या चाहता है हमेशा लोअर रिलक्टेंस पाथ से। जैसे कि एग्जांपल के लिए समझिए, लोअर रिलक्टेंस का मतलब क्या है, जैसे ट्रांसफार्मर है, यहाँ से जितना भी फ्लक्स प्रोड्यूस हो रहा है सब फ्लक्स यहाँ से थोड़ा नहीं घुमा, ये तो लीकेज फ्लक्स थोड़ा सा यहाँ जा रहा था, लेकिन सब फ्लक्स किसको फॉलो किया जी, लोहे को। तो हमेशा किसको फॉलो करना चाहता है कोई फ्लक्स, लोहे को, क्योंकि लोहे में रिलक्टेंस कम होता है तो वहाँ फ्लक्स ज़्यादा जा सकता है। जैसे ही किसी कंडक्टर में रेजिस्टेंस कम होता है तो ज़्यादा करंट गुजरता है। सिमिलरली मैग्नेटिक सर्किट में अगर किसी कंडक्टर, किसी मेटल का, मटेरियल का रिलक्टेंस कम होता है तो फ्लक्स ज़्यादा गुजरता है। अब यहाँ देखिए, यहाँ हवा, यहाँ हवा, ये टाइटली कपुल्ड तो है नहीं, तो क्या करते हैं हम इसको, ये जब जैसे ही एन पोल एस पोल बनाती है हवा के थ्रू गुजरना चाहता है, तो ये चाहता है कि हम लो रिलक्टेंस पाथ को फॉलो करें। क्या चाहता है, लो रिलक्टेंस पाथ को फॉलो करना चाहे। तो अगर ये लोहा ऐसे हो जाए, अगर ये लोहा क्या करे ऐसे हो जाए, तो इसमें हवा इतना ही गैप बचेगा, इतना ही और इतना ही, बाकी तो बीच मेटल से जाएगा। तो ये क्या करता है, जैसे ही सप्लाई देते हैं तो ये फ्लक्स इधर से गुजर के, इधर से गुजर के इधर जाता है। इस दौरान क्या होता है, इसको नीचे धकेलता है, इसको ऊपर धकेलता है, क्योंकि यहाँ पे लूज रिवेट होता है। ये इसको खींचेगा, ये कितना खींचेगा इसको, according to the magnitude of current. Current जितना ज़्यादा होगा उतना फ्लक्स स्ट्रांग होगा, जितना फ्लक्स स्ट्रांग होगा उतना यहाँ पे डिफ्लेक्टिंग टॉर्क क्रिएट होगा। तो इस तरीके से ये वर्क भी कर लेता है। तो इसी को बोलते हैं अट्रैक्शन। ये ऊपर खींचा, ये इधर खींचा, तो इसको क्या बोलते हैं? अट्रैक्शन, इसीलिए नाम आता है। और ये क्या कर रहा है? एक दूसरे को रिपेल कर रहा है, that is repulsion type. Clear ना? बाकी हम इसको बहुत अच्छे से समझेंगे। और एक चीज मैं बता दूं, यहाँ पे इस टाइप के Attraction type के इंस्ट्रूमेंट में, है ना, डैम्पिंग टॉर्क के लिए, डैम्पिंग टॉर्क जो वाइब्रेट करेगा ये रुकेगा नहीं, डैम्पिंग टॉर्क के लिए एयर चैम्बर का उपयोग किया जाता है। किस चीज का? एयर चैम्बर का उपयोग किया जाता है, क्योंकि डैम्पिंग भी तो होगा ना, डैम्पिंग को कंट्रोल कौन करेगा? Air chamber. Similarly इस टाइप के इंस्ट्रूमेंट में भी इसके डैम्पिंग को कंट्रोल करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है जी? एयर चैम्बर का उपयोग किया जाता है। एकदम बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर कंफ्यूज करते हैं बच्चे, वो अरेंजमेंट होता है इसका, एयर चैम्बर का उपयोग किया जाता है किसको कंट्रोल करने के लिए? डैम्पिंग को कंट्रोल करने के लिए। नेक्स्ट बात आती है भाई, कंट्रोल कौन करेगा इसको, है ना, इसको कंट्रोल कौन करेगा? तो ध्यान रखें, Attraction type में जो कंट्रोलिंग टॉर्क यूज होता है that is known as gravity control. यहाँ पे क्या होता है? ग्रेविटी कंट्रोल, जिससे बात मैंने पहले आपसे बोला था, यहाँ पे वेट लगता है W1। इस टाइप के इंस्ट्रूमेंट में क्या यूज होता है? Gravity control. यहाँ मैं आपको बता देता हूँ, ये इस तरीके से देखिए ग्रेविटी कंट्रोल, क्योंकि कंट्रोल करेगा ना, अगर ये फ्रीली हो ये तो थोड़ा भी करंट रहेगा तो आगे खींच जाएगा, तो इसमें ग्रेविटी कंट्रोल का यूज किया जाता है यहाँ पे। और ग्रेविटी कंट्रोल में ये किसके कंट्रोलिंग टॉर्क जो होता है इसका, वो किसके समानुपाती होता है जी? साइन थीटा के। वहाँ में मैं शुरू के ही टॉर्क में बता रखा हूँ, डैम्पिंग टॉर्क, डिफ्लेक्टिंग टॉर्क, है ना, और कंट्रोलिंग टॉर्क। तो शुरुआत में ही हमने टॉर्क के बारे में आपको बहुत अच्छे से बता रखा है। तो यहाँ भी तो तीनों टॉर्क होंगे ना, तीनों टॉर्क होंगे। तो यहाँ पे क्या होता है, जैसे ही करंट देता हूँ सबसे पहला टॉर्क डेवलप होता है डिफ्लेक्टिंग टॉर्क, उसको कंट्रोल कौन करेगा? तो कंट्रोल के लिए कंट्रोलिंग टॉर्क होता है। तो अब तक हम स्प्रिंग यूज करते आए हैं, और इसमें कौन सा चीज़ें यूज होगा? आपका वेट वाला। वेट वाला क्या था? ग्रेविटी कंट्रोल, इसीलिए हमने वहाँ पे पढ़ा था ग्रेविटी कंट्रोल। और मैंने बोला था ये इंस्ट्रूमेंट के, ये तीनों इंस्ट्रूमेंट के आखिरी तक आपको काम आएगा और बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे बेस्ट क्वेश्चन भी बनते हैं। तो कैसा है ये ग्रेविटी कंट्रोल, ये जैसे जैसे खींचेगा ये भार इसका ऊपर की ओर बढ़ेगा, ये भार कैसा होगा? ऊपर की ओर बढ़ेगा, ये एंगल में ऊपर, ये जैसे जैसे खींचेगा, फोर्स जिसका जितना स्ट्रांग होगा ये इसको ऊपर खींचेगा तो ये बेचारा अभी ऊपर जाएगा, तो फिर कहेगा इसका वेट कहेगा नीचे आओ, तो कंट्रोल करेगा कौन? टीसी। टीसी क्या करता है? कंट्रोल करता है। और बचा डैम्पिंग, जब दोनों बराबर होंगे तो ऑसिलेट करेगा, तो डैम्पिंग को कौन बचाता है जी? एयर चैम्बर Air chamber damping. कौन बचाता है? Air chamber damping. अब समझिएगा यहाँ पे अगर वेट की बात हो तो वेट हमेशा कैसा लटकना चाहिए जी, ये देखिए, अब समझिए ये ऐसा अरेंजमेंट होता है तो वेट हमेशा कैसा हो, वर्टिकल हो। वेट कैसा हो, ऐसे वर्टिकल हो, तभी तो ये खींचेगा तो ये उठेगा। अगर मान लो इंस्ट्रूमेंट इसके जगह ऐसे कर दिया जाए, सोचो इसके जगह ऐसा कर दिया जाए, तो अगर कोई कॉइल इसको खींचेगा, मान लो ये आयरन को खींच रहा है, ये कनेक्शंस मैग्नेटिक फील्ड तो खींच रहा है, तो इसको कोई फर्क पड़ेगा? ये तो सब जगह भार समान ही है, तो भार यहाँ पे क्या है, हर जगह समान ही, तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, पॉइंटर अब आराम से मूव करेगा, उसको कोई कंट्रोल ही नहीं करेगा। लेकिन जब इस तरीके से वेट रहेगा किसी इंस्ट्रूमेंट में, ये अगर आगे खींचेगा तो इस वेट को mg यहाँ पे लगता जाएगा इंटू साइन थीटा के करस्पॉन्डिंग। तो जैसे जैसे ये वेट बढ़ेगा, थीटा कहेगा वेट जितना बढ़ाओगे वो मास कहेगा कि वेट कहेगा नीचे आओ नीचे आओ, वहाँ कंट्रोल भी करेगा। तो इसीलिए इस टाइप का इंस्ट्रूमेंट हमेशा कैसा यूज किया जाता है, वर्टिकली। हमेशा कैसा यूज किया जाता है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसा इंस्ट्रूमेंट हमेशा कैसे यूज होता है, वर्टिकली यूज में लाए जाते हैं, कभी भी इसको हॉरिजॉन्टल आप यूज नहीं कर सकते। हॉरिजॉन्टल अगर बात की जाए तो इसको यूज नहीं किया जाता है। Attraction type instrument हमेशा वर्टिकल यूज किए जाते हैं। कहोगे सर वर्टिकल कहाँ, तो याद रखें पैनल टाइप एप्लीकेशन में, पैनल टाइप के एप्लीकेशन में वर्टिकल में कहाँ लगाएंगे जी, पैनल टाइप के एप्लीकेशन। आप कहोगे panel sir panel type application क्या होता है जी? आप देखोगे बहुत इंस्ट्रूमेंट ऐसा रहता है, बहुत इंस्ट्रूमेंट ऐसा रहता है और यहीं पे आपको करंट बताएगा और वोल्टेज बताएगा, क्लियर ना। तो बहुत इंस्ट्रूमेंट जो होते हैं वर्टिकल लगाए जाते हैं। बहुत जगह कंट्रोल सिस्टम के अंदर देखोगे, रेलवे के अंदर देखोगे तो इंस्ट्रूमेंट कैसा होता है, वर्टिकल लगा हुआ है, ऐसे दीवार से चिपका हुआ, ऊपर से ऐसे बताता है। That instrument is known as vertical instrument, that is panel type application. बहुत ज़्यादा आप जाओगे, मैं बता रहा हूँ पीएलसी वगैरह करते हैं ना, तो बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट देखोगे ना, पूरे बड़े बड़े बॉक्स पे ऐसा ही वर्टिकल लगाया जाता है। ये पैनल टाइप का एप्लीकेशन होते हैं, बहुत सस्ता होता है एमआई इंस्ट्रूमेंट। बहुत बार क्वेश्चन भी पूछा जाता है, बहुत सस्ता होता है, चीपर होता है सबसे। एक्यूरेसी इसकी खराब होती है पीएमएमसी की तुलना में, लेकिन बहुत सस्ता इंस्ट्रूमेंट होता है। तो ये तो पैनल टाइप के एप्लीकेशन के लिए यूज होता है। क्यों ऐसा किया गया? क्योंकि वेट तो ऐसे बढ़ेगा तभी खींचेगा तो कंट्रोल होगा। इसको अगर ऐसे ओरिजेंटल कर लें तो वेट तो हर जगह बराबर होगा, तो कोई फर्क पड़ेगा क्या, हर जगह सामान्य mg लगेगा। तो इसीलिए हमेशा इसको वर्टिकली यूज करते हैं। रिपल्सन टाइप में आइए। रिपल्सन टाइप में डैम्पिंग को कंट्रोल करने के लिए, जो ऑसिलेशन होता है उसको कंट्रोल करने के लिए हमने यूज किया एयर चेम्बर, क्लियर। लेकिन अब देखिएगा जब इसकी बात की जाए, लेकिन जब आप बताएं कि इसको कंट्रोल किसके थ्रू किया जाए, तो ध्यान रखें इसको कंट्रोलिंग टॉर्क जो प्रोवाइड किया जाता है टीसी, वो इसमें स्प्रिंग के द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा? स्प्रिंग के द्वारा। यानी इससे लगा होता है कहीं ना कहीं स्प्रिंग, सॉरी अब मैं बता रहा हूँ, ये देखिए इससे जो लगा होता है कहीं ना कहीं ये स्प्रिंग लगा होता है बेचारा, ठीक है ना। स्प्रिंग क्या करता है, इसके ज़्यादा आगे बढ़ने से उसको रोकता है, तो यहाँ लगा जाता है स्प्रिंग, ठीक है ना। अरेंजमेंट मैं दिखा रहा हूँ, तो ये स्प्रिंग के थ्रू इसको कंट्रोल करता है। तो यहाँ टीसी जो होता है वो किसके करस्पॉन्डिंग होता है, केसी इंटू थीटा के रिस्पेक्ट में, ठीक है ना। और यहाँ पे बात किया जाए तो यहाँ पे क्या है, sine theta, TD equal to क्या था यहाँ, TC equal to sine theta, यानी जितना वेट बढ़ेगा थीटा एंगल बढ़ता चला जाएगा, ठीक है ना, उतना ही आपका ये वेट खींचेगा नीचे, तो कंट्रोल ज़्यादा ज़्यादा करता जाएगा। लेकिन आपको ये भी बोला गया था ग्रेविटी कंट्रोल हमेशा कैसा देता है जी, ग्रेविटी कंट्रोल हमेशा कैसा रिस्पॉन्स देता है, नॉन लीनियर रिस्पॉन्स देता है। लेकिन इस पे एज का कोई फर्क नहीं पड़ता, स्प्रिंग पे एज का फर्क पड़ता है। ये सब चीज़ आपको जानना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट होता है। तो चलिए इन सबको जानने के लिए सबसे पहले मैं देखता हूँ आपका इसका एनिमेशंस किस तरीके से एक्चुअल में कंस्ट्रक्शन होते हैं और उसको हम रीड करते हैं, स्टडी करते हैं, फिर इसका वर्किंग देखेंगे। वर्किंग भी ऑलमोस्ट हमने देख ही लिया, पहले कंस्ट्रक्शन देखते हैं, फिर उसके बाद हम उसका आगे की चीज़ों को देखते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। ओके गाइज, तो अब मैं यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ। देखिए ये हमारा जैसे Attraction type है, पहले Attraction type को मैं डिस्कस करता हूँ। Attraction type में क्या क्या देखा हमने, Attraction type में देखा कि हमारे पास जो एक आयरन पीस थे, ये हमारा आयरन पीस है, सॉफ्ट आयरन पीस जो निकेल आयरन के मिक्स के बने होते हैं। देखिए, और यहाँ पे जब आप करंट सप्लाई देंगे ना इस कॉइल में जैसे ही आप करंट सप्लाई देंगे, जो फिक्स है ये हमेशा क्या होता है, फिक्स्ड होता है, ठीक है। अगर ये सप्लाई देंगे यहाँ से तो इसमें क्या होगा, ये जो हमारे आयरन कोर है ये खींचे जाते हैं, ये क्या करते हैं, आगे की ओर मूव होते हैं। यहाँ से ये देखिए इधर की ओर मूव होते हैं, इधर से अब मूव करता है तो पॉइंटर हमारा डिफ्लेक्ट करता है, क्लियर। तो जैसे ये कितना खींचेगा इसको, ये कितना खींचेगा ऊपर की ओर, ये डिपेंड करता है आपके करंट के स्ट्रेंथ पे। करंट का स्ट्रेंथ जितना ज़्यादा होगा आपका फ्लक्स भी उतना ही स्ट्रॉन्गर होता जाएगा। तो फ्लक्स जितना स्ट्रांग होगा ऐसे कंडीशन में करंट यहाँ पे आप कह सकते हो जितना स्ट्रांग होगा आपका फ्लक्स फील्ड उतना ही स्ट्रांग होगा, और फील्ड जितना स्ट्रांग होगा ये उतना ही खींचेगा, और ये जितना खींचेगा यहाँ पे स्केल आपका उसी के रिस्पेक्ट में आगे की ओर डिफ्लेक्टिंग टॉर्क प्रोड्यूस करेगा, ठीक है। अब ये देखिए इसका कंट्रोलिंग टॉर्क, ये जो कंट्रोलिंग टॉर्क, अब ये जब आगे मूव करेगा तो कंट्रोल कौन करेगा, तो यहाँ पे कंट्रोल के लिए स्प्रिंग नहीं लगते, यहाँ पे स्प्रिंग नहीं लगते, यहाँ पे लगते हैं ग्रेविटी कंट्रोल। ये देखिए वेट नीचे लगा हुआ है ना, अगर आप देखें तो ये देखिए वेट नीचे लगा हुआ है, डब्लू वेट है ना। ये जैसे जैसे ऊपर की ओर बढ़ेगा फिर वो mg कहेगा कि नहीं नीचे आओ। अभी तो सीधे वर्टिकल है यहाँ पे, जैसे जैसे इधर की ओर आएगा mg कहेगा नीचे आओ, तो ये इसको इधर धकेलेगा, यानी TC opposite direction में लगेगा, इधर TD लगेगा।
जब दोनों बराबर होंगे तो किसी पॉइंट पे ये पॉइंटर जाके रुक जाएगा, लेकिन ऑसिलेट करेगा। ऑसिलेशन को कौन ख़त्म करेगा, ये देखिए अरेंजमेंट किस तरीके से होता है। इसी को डैम्पिंग टॉर्क प्रोवाइड करता है। ये क्या है जी, air chamber damping, air chamber damping. I hope यहाँ तक चीज़ें आपको क्लियर समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से होता है। यही खींचा जाता है हमेशा, ठीक है ना, यही खींचा जाता है यहाँ से। ओके, नेक्स्ट यहाँ बात करूँ मैं रिपल्सन टाइप का। रिपल्सन टाइप का कंस्ट्रक्शन एक बार देखिए। हमने बोला एक क्या है, फिक्स्ड वाल्व है, एक क्या होता है, मूवेबल होते हैं। एक को दोनों तरफ से फिक्स कर दिया गया था, वहाँ पे हमने कर दिया था, और दूसरे में एक को रिवेट ऐसे लूज कर दिया था ताकि ये मूव कर सके, इसको दोनों जगह पॉइंट से रिवेट से टाइट कर दिया था। वही चीज़ देखिए, ये जो है हमारा आउटर बॉडी है, है ना, इस आउटर बॉडी पे हमने क्या किया है, कॉइल कर रखा है, कॉइलिंग कर रखा है ना। और यहाँ से हम सप्लाई कर देंगे तो ये क्या करना है, फील्ड। और देखिए इसमें क्या है, दो प्लेट है, एक प्लेट ये है, दूसरा प्लेट ये है। अब इसमें भी देखने की चीज़ क्या है, गौर से देखिए, ये एक फिक्स है, फिक्स उस पर है जिस पे कॉइल देखिए लपेटा हुआ है ना, उसी में ये फिक्स वाला में ये यहाँ अटैच है, देखिए फिक्स है, तो इसके पत्ती कभी हिलेंगे नहीं, यहाँ से करंट जाएगा तो वो हमेशा फिक्स रहेगा। अब ये जो पत्तियाँ बनाती है दूसरी ब्लेड्स, ये है इस स्पिंडल से अटैच, ठीक है ना। अगर आपने सप्लाई दिया, सपोज that यहाँ से करंट गया तो फील्ड बनाया, तो ऊपर में दोनों पे एन बना और नीचे मान लीजिए दोनों जगह एस बना होगा, तो ये क्या करेगा, धकेलेगा, तो धकेलेगा तो ये तो घूम नहीं सकता, फिक्स्ड वाला घूम नहीं सकता, तो ये घूमेगा और ये किधर की ओर मूव करेगा, अगर आप देखें ये इधर की ओर मूव करेगा। क्यों? क्योंकि ये इस स्पिंडल से अटैच है और इसी स्पिंडल में स्प्रिंग लगा होगा, ये इसी स्पिंडल में क्या लगा होता है, स्प्रिंग लगा होता है। तो हमने देखा कि इसके अंदर रिपल्सन टाइप में स्प्रिंग कंट्रोल होता है, जबकि वहाँ पे Attraction type में ग्रेविटी कंट्रोल होते हैं। और ध्यान रहे इसी में कहीं ना कहीं होगा क्या, एयर चैम्बर डैम्पिंग, ठीक है ना, यहाँ पे इसी में कहीं लगा होगा अटैच एयर चैम्बर डैम्पिंग। तो एयर चैम्बर डैम्पिंग तो कॉमन है यहाँ पे, लेकिन एक में ग्रेविटी कंट्रोल था और दूसरे में स्प्रिंग कंट्रोल है, ठीक है ना। तो ये चीज़ें आपको देखने वाली है कंस्ट्रक्शन वाइज। चलिए मैं आपको इसको और बेहतरीन तरीके से इसका वीडियो एक बार दिखाता हूँ, आपको बहुत सारा चीज़ पता चलेगा। देखिए यहाँ से आपको आइडिया उठेगा इसका बढ़िया से। यहाँ देखिए इस पर पॉइंटर अटैच है, ठीक है, स्प्रिंग भी इस पर कंट्रोलिंग टॉर्क प्रोवाइड करने के लिए बैठा है। अब यहाँ पे अगर सप्लाई दिया जाएगा आउटर वाइंडिंग में, जो एक ही वाइंडिंग है, है ना, यहाँ पे इंडक्टर का वैल्यू इसीलिए एल ही बोला जाता है, एल इक्विवेलेंट नहीं, क्योंकि वाइंडिंग तो एक ही है। अब इसमें देखिएगा जब अच्छे से आपको ने, तो एक देखिए स्पिंडल से अटैच है, यानी जो घूमने वाला है ना उससे अटैच एक है, और दूसरा क्या है, एक फिक्स्ड पॉइंट से अटैच है। इसका मतलब जब यहाँ पे जैसे ही सप्लाई दिया जाएगा, इसका मतलब होगा एन पोल यहाँ बनेगा, एन पोल यहाँ बनेगा, और इसके कारण क्या होगा, इसका डिफ्लेक्शन हो जाएगा।
ओके गाइस, तो I hope आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा होगा। ये देखिए दोनों, एक ये डिस्क है, एक ये डिस्क है आपके आयरन के, है ना, क्लियर है। यही मूव करता है, यही क्या करता है, मूव करता है, तो पॉइंटर मूव करता है क्योंकि ये स्पिंडल से अटैच होता है, ठीक है ना। और डैम्पिंग यहाँ पे एयर चैम्बर डैम्पिंग लगे होते हैं। अब इस टाइप के इंस्ट्रूमेंट है। अब ये देखो इस पर तो ये स्प्रिंग लगा हुआ है, तो ये आपका क्या होता है, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों के लिए एलिजिबल है। लेकिन जो पहले वाला ग्रेविटी कंट्रोल है वो हमेशा कैसा होगा, हमेशा पैनल टाइप के एप्लीकेशन के लिए यूज होगा, वर्टिकल एप्लीकेशन के लिए यूज होगा, वो उसकी लिमिटेशंस है। लेकिन सस्ता पड़ता है तो सबसे ज़्यादा यूज किए जाते हैं। ओके गाइस, I hope आपने एनिमेशन के थ्रू बहुत अच्छे क्लियर कर लिया होगा इन कॉन्सेप्ट को, है ना, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें इमेजिनेशंस जो होते हैं ना, आपको 3D से ही हो पाता है, 2D से नहीं हो पाता। तो यहाँ पे अब चीज़ें आपको समझ में आने लगेंगी, जो आपने एनिमेशन देखा ना, अब यहाँ पे हर एक चीज़ समझ में आने लगा एक्चुअली चीज़ें होती क्या है, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखिए कि ये AC और DC दोनों पे कैसे काम कर लेता है, ठीक है ना। वर्किंग के अंदर अगर देखा जाए तो वर्क कैसे कर रहा है आप देख रहे हो। अगर मान लीजिए DC है तो हमेशा यहाँ प्लस और यहाँ क्या होगा माइनस, तो यहाँ एन पोल बनेगा, हमेशा यहाँ क्या बनेगा एस पोल। तो इसके कारण अब ये लोअर रिलक्टेंस पाथ को फॉलो करने के लिए ये इधर खींचेगा और ये इधर खींचेगा, ताकि ये लोहा इसके सामने ऐसे आ जाए और ये आयरन अगर ऐसे आ जाएगा तो फ्लक्स बड़ी आसानी से मूव करेगा, N to S, N to S आसानी से मूव करेगा। यानी इसका मतलब क्या हो गया, टू ट्राई टू फॉलो क्या कर रहा है, लोअर रिलक्टेंस पाथ। अगर रिलक्टेंस का मतलब किसी को नहीं पता है, मशीन में पढ़ लेगा, मैग्नेटिक सर्किट के अंदर हमने बहुत अच्छे से करा रखा है। लोअर रिलक्टेंस पाथ यानी हवा से जाना फ्लक्स कभी प्रीफर नहीं करता, वो किससे जाना प्रीफर करता है, आयरन से। और ये बेचारा ऐसा था कि घूमने के लिए बैठा ही हुआ था, इसने जैसे ही फ्लक्स दिया, करंट दिया, यहाँ पोल का निर्माण हुआ, फ्लक्स जा रहा था, इसको खींचना शुरू किया तो डिफ्लेक्टिंग टॉर्क इस तरीके से प्रोड्यूस हो गया। तो यहाँ डीसी में इस तरीके से काम किया और ये पॉइंटर आगे की तरफ मूव करना शुरू किया तो रीडिंग देना शुरू कर देगा। मान लिया अगर एसी की बात की जाए, एसी में क्या होगा, एक बार प्लस यहाँ, एक बार माइनस यहाँ, जब पॉजिटिव होगा, और जब नेगेटिव हाफ होगा तो यहाँ एक बार नेगेटिव यहाँ प्लस, ऐसा होगा। तो जब हम पॉजिटिव हाफ देते हैं तो देखते हैं क्या होता है पॉजिटिव हाफ में। जब पॉजिटिव हाफ होगा इसका मतलब यहाँ प्लस और यहाँ माइनस, तो भी क्या बनेगा पोल, यहाँ एन पोल, यहाँ क्या बनेगा एस पोल, सेम डीसी जैसा काम कर लेगा। लेकिन जब आप नेगेटिव हाफ की बात करें तो नेगेटिव हाफ में यहाँ माइनस होगा, यहाँ क्या होगा प्लस। तो ऐसे कंडीशन में करंट जाएगा इधर से, तो भाई इधर बना दो अब एन पोल और इधर बनाओ एस पोल। तो भाई फ्लक्स चाहे किधर से भी हो, अब फ्लक्स इधर से जाएगा तो भी उसको क्या चाहिए, रास्ता चाहिए। रास्ता में कौन सा चीज चाहिए, बढ़िया मीडियम रास्ता। और बढ़िया मीडियम के लिए क्या करेगा, ये आयरन को नीचे धकेलेगा कि भाई तू सीधा हो जा, मैं तेरे से गुजरूंगा, ठीक है ना। इसके कारण ये टॉर्क खींचता है, ये इधर खींचा जाता है, ये इधर और ये इधर, और ये इसका रास्ता बन जाता है, और पॉइंटर तब भी क्या करता है, मूव करता है। तो डिफ्लेक्टिंग टॉर्क आपका हो गया। डिफ्लेक्टिंग टॉर्क क्यों उत्पन्न होता है, चाहे एसी हो डीसी हो, दोनों तरीके से आपने देख लिया। अब इसको कंट्रोल कौन करेगा जी, ग्रेविटी कंट्रोल।
control, gravity control इसको क्या करता है, बोलता है रोकता है, लेकिन ये लीनियर नहीं होता। लेकिन जैसे जैसे इसका मास ऊपर खींचेगा, ये खींचेगा तो मास कहेगा नीचे M into G, M into G, ठीक है ना। जैसे जैसे ऊपर जाएगा एम इंटू जी लगेगा तो ज़्यादा, क्योंकि ये दो कंपोनेंट में टूटता है। मैं बहुत अच्छे से क्लियर से बता रखा हूँ पहला ही लेक्चर है ना, जिसमें तीनों टॉर्क के बारे में बहुत अच्छे से डिस्कस किया था, मैं बोला था बहुत काम आएगा। तो यहाँ पे ये हमेशा कैसे यूज होगा, वर्टिकली। तो दो टॉर्क हमने देख लिया जिसको अभी एक एक्सप्रेशन के थ्रू हम निकालेंगे, ठीक है ना। तो टीसी भी ये उत्पन्न कर दिया, ये टीडी भी उत्पन्न कर दिया, एक ने टीडी उत्पन्न किया और एक ने टीसी उत्पन्न किया। नेक्स्ट है ओसिलेशन, अगर ये ओसिलेट करेगा यहाँ पे तो उसको रोकने के लिए हम यूज करते हैं एयर चैम्बर डैम्पिंग। ये देखिए एयर चैम्बर डैम्पिंग। सिमिलरली आपने जो एनिमेशन में देखा दो प्लेट्स कैसे थे, एक को फिक्स कर दिया गया था, एक को किसी के साथ सपोर्ट में उस जो स्टेशनरी था उसके साथ फिक्स कर दिया था, और दूसरा को जो स्पिंडल के साथ था स्पिंडल के साथ उसको घूमने के लिए छोड़ दिया गया था, है ना। जैसे जैसे फोर्स का स्ट्रांग होगा, देखिए करंट का वैल्यू जितना स्ट्रांग होगा फ्लक्स बेचारा उतना ही स्ट्रांग होगा, फ्लक्स जितना स्ट्रांग होगा उतना ही ज़्यादा रिपेल करेगा, तो ज़्यादा कांटा जाएगा, यहाँ तक आ जाएगा, 3 एम्पियर माप देगा। तो इसके थ्रू ये measurement होता है। तो ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हो गया। इसका एसी डीसी दोनों को माप होता है, वोल्टमीटर अमीटर दोनों के लिए होता है। एसी के लिए कौन से वैल्यू को मापेगा, आरएमएस वैल्यू को भी मापेगा और ये एवरेज वैल्यू को भी मापेगा। तो इस तरीके से आपका पीएमसी इंस्ट्रूमेंट के वर्किंग भी होते हैं, ठीक है ना। अब हम इसके डेवलप्ड टॉर्क को देखते हैं कि टॉर्क कैसा इक्वेशन देता है। जब टॉर्क ही बताएगा तो फिर बताएगा कि थीटा किस पे निर्भर करता है। तो यहाँ भी नॉन लीनियर स्केल है, मैं तो पहले बता दिया, पर वहाँ टॉर्क के इक्वेशन से हम देखेंगे, फिर इस पे बेस्ड काफ़ी चीज़ें हैं जिसको हम करते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। एक चीज़ यहाँ पे और देख लीजिएगा, कई बार आपसे क्वेश्चन पूछ देता है कि एयर कोर क्यों रखा जाता है। ध्यान रहे एयर कोर क्यों रखते हैं जी, फ्लक्स तो प्रोड्यूस कर रहा था, एयर कोर रखने का कारण क्या होता है, यहाँ पे एडी करंट लॉस को कम से कम करते हैं और हिस्ट्रेसिस लॉस को भी कम से कम कोशिश करते हैं हो जाए। तो मेन हमारा क्या है, एडी करंट लॉस को कम करने के लिए एयर कोर कराया जाता है, किसको, इस पे, ठीक है ना। सबसे पहले ये चीज़ें। दूसरा, अगर एयर कोर करेंगे तो मैग्नेटिक फील्ड डेंसिटी वीक होगी कि नहीं, है ना, कमज़ोर होगा फील्ड आपका, कमज़ोर होगा, तो इसलिए इसका क्या होता है, मैग्नेटिक फील्ड डेंसिटी जो फ्लक्स होता है इसका वीक होता है, क्या होता है, वीक होता है, कमज़ोर होते हैं। मैग्नेटिक फील्ड इसका भी क्या होता है, मैग्नेटिक फील्ड इसका भी क्या होता है, वीक होता है। ध्यान रहे ये चीज़, मैग्नेटिक फील्ड वीक होता है। अब वीक होता है तो कितना, तो फ्लक्स डेंसिटी तो सब में होगा, चाहे कितना भी बड़ा मशीन बनाए, फ्लक्स ज़्यादा कम हो सकता है पर डेंसिटी उसकी घनत्व तो वही होगी ना। जैसे कि आप बात करें पानी, पानी चाहे ज़्यादा हो या कम हो, छोटे जगह छोटा का यूज, ज़्यादा पानी जहाँ यूज होगा ज़्यादा, लेकिन घनत्व तो वही रहेगा ना पानी वाटर की। सिमिलरली इस फील्ड में छोटे इंस्ट्रूमेंट हो या बड़े इंस्ट्रूमेंट में डेंसिटी क्या होती है, तो फील्ड की डेंसिटी होती है 0.006 से लेकर 0.0075 weber per metre square, weber per metre square. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये सब के बारे एग्जाम में पूछ लेता है, ठीक है ना। ये सब चीज़ें आपको ध्यान में होनी चाहिए। ऑब्जेक्टिव टाइप के लिए है, बी वीक होता है, बी का मान इतना होता है, एयर कोर होते हैं, एडी करंट लॉस को कम करता है। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं, आगे टॉर्क के क्वेश्चन को देखते हैं। ओके, तो अब मैं चलता हूँ टॉर्क एक्सप्रेशन पे। टॉर्क देख लिया जाए, हमारे कंस्ट्रक्शन भी देख लिया, वर्किंग भी देख लिया, अब टॉर्क को देखते हैं। टॉर्क एक्सप्रेशन की बात की जाए तो टॉर्क का इक्वेशन हमने लास्ट टाइम भी देखा था, एडी टाइप में क्या होता है, I1 I2 by 2 into D L equivalent by D theta. लेकिन यहाँ एक ही वाइंडिंग है, एक ही कॉइल है, तो I1 I2 क्या होगा, मतलब एक ही, तो I1 और I2 दोनों क्या है, सेम ही है, तो I का square by 2 into D L equivalent की बात कीजिए, वहाँ दो था, वहाँ पे क्या था, वहाँ पे दो कॉइल थे, एक फिक्स कॉइल और एक मूवेबल कॉइल, इसीलिए एल इक्विवेलेंट की बात की जा रही थी। लेकिन एल इक्विवेलेंट की जगह पे यहाँ पे क्या एल भी लिखूँ तो चलेगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पे एक ही कॉइल है, है ना, एक ही कॉइल है, बाकी तो आपके आयरन पीस है, ठीक है ना। तो आपको ये चीज़ ध्यान रहे। तो यहाँ पे बहुत जगह अगर ऐसा भी लिखता है तो कोई दिक्कत नहीं, I square by 2 into D L बटा डी थीटा, क्लियर है, ये एक्सप्रेशन है। Now for controlling torque, मान लो एक तो आपने टॉर्क तो दिया, एक तो इधर से कौन सा आ गया टॉर्क, TD आ गया। अब TC इसको रोकेगा, कंट्रोलिंग टॉर्क इसको रोकेगा, तो TC equal to KC into theta. ये किसके लिए, स्प्रिंग के लिए होगा, ये हमारा two condition. Now at balance, balance condition में क्या होगा, दोनों रुकेगा, एट बैलेंस दोनों रुकेगा, यानी TD किसके बराबर हो जाएगा, TC के। बैलेंस मतलब जहां पे पॉइंटर रुकेगा, मान लो 2 एम्पियर वहां पर 2 एम्पियर पे रुकेगा, तो TD किसके बराबर होगा, TC के। यानी आप कह सकते हो यहाँ पे कि KC into theta, KC into theta is equal to I square by 2 into D L by D theta, D L by D theta. अब देखिए अगर थीटा बराबर यहाँ करना है, थीटा is equal to, मैं अभी स्प्रिंग का लिया हूँ, आगे भी आपको बता देता हूँ, यहाँ पे स्प्रिंग का कंडीशन लिया हूँ, theta is equal to I square by 2 into 1 by K C into D L by D theta. अब क्या किया जाए, ये तो बराबर है, अभी तो इसके साथ क्या है, बराबर में है। अब क्या किया जाए, इसको माना जाए अगर कांस्टेंट, इसको क्या माना जाए, कांस्टेंट। हालांकि यहाँ पे बात की जाए अगर इसको मान लिया जाए कांस्टेंट और ये भी इसके साथ रहेगा इंक्लूड, दो भी इसको मान लिया जाए कांस्टेंट, तो थीटा का रिजल्ट क्या निकल रहा है, theta proportional to I square. ये कैसा स्केल दिखा रहा है, नॉन लीनियर Scale, non linear scale. तो एमआई इंस्ट्रूमेंट भी कैसा स्केल होता है, नॉन लीनियर स्केल होता है। तो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट ये भी कंक्लूजन आपका निकल के आया। आपसे एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और कह देता हूं, मैं आपको बता देता हूं, इस टाइप के भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि क्या आपके एमआई टाइप के इंस्ट्रूमेंट में सप्लाई जो दिया जाता है वो स्प्रिंग के थ्रू दिया जाता है क्या? नहीं। क्यों? क्योंकि इसमें तो जो स्टेबल पार्ट है ये तो रुका हुआ है, ये देखिए क्या है, रुका हुआ है। तो यहाँ करंट आसानी से देते हैं, तो स्पिंडल के थ्रू कोई देने का मतलब ही नहीं, स्प्रिंग के थ्रू देने का कोई मतलब है ही नहीं। तो ये चीज़ का ध्यान रहे, चाहे दोनों भी तरह दोनों प्रकार के आपके इंस्ट्रूमेंट हो, ये स्थिर रहते हैं, ये फिक्स कॉइल होता है, फिक्स कॉइल, तो इसको आसानी से करंट दिया जा सकता है। ये बड़ा एडवांटेज होता है एमआई में, है ना, कि एकदम फिक्स कॉइल कहीं है, आउटर बॉडी में फिक्स कॉइल है, आराम से उसको तार दे, कनेक्शन दे दीजिए। लेकिन पीएमएमसी बड़ा सेंसिटिव होता है, उसके स्प्रिंग के थ्रू दीजिए, टूट गया तो कनेक्शन खत्म, है ना। तो ये चीज़ भी एडवांटेज होते हैं इसके एमआई टाइप के, इसीलिए एमआई सबसे सस्ता और सबसे ज़्यादा यूज किए जाते हैं एमआई टाइप के इंस्ट्रूमेंट। लेकिन एक्यूरेसी की जब भी बात होती है तो हम एमआई टाइप के इंस्ट्रूमेंट का नहीं यूज़ करते हैं, तो पीएमएमसी का यूज़ करते हैं। तो कोई कहेगा सर पीएमएमसी तो खाली डीसी पे ऑपरेट होता है। जी हाँ, डीसी पे ऑपरेट होता है, लेकिन हायर एक्यूरेसी लेने के लिए उसी का उपयोग करते हैं। और जब भी एसी की बात आती है वहाँ पर हम रेक्टिफायर यूज़ कर लेते हैं, रेक्टिफाई उसको करके फिर वो मेजर कर देता है। तो रेक्टिफाई करके डीसी और डीसी करके वैल्यू माप देगा, और जो कन्वर्जन करने होगा वो हम देखेंगे इलेक्ट्रॉनिक्स measurement में। तो ये चीज़ें होती है, तो ध्यान रहे इन चीज़ों का। अब हमारा क्या आ गया ये, अगर किसी ने बोला कि सर ये तो आपने किसके लिए लिया, स्प्रिंग के लिए, ये क्या लिया आपने, स्प्रिंग के लिए, तभी तो K C equal to ये TC equal to K C into D theta controlling torque के लिए। लेकिन हमने तो अभी हमें आपने जो एक पढ़ाया वो कौन सा था, उसमें तो ग्रेविटी कंट्रोल था। तो ग्रेविटी कंट्रोल के लिए टीसी बराबर समानुपाती किसके था, साइन थीटा के। टीसी समानुपाती किसके था, साइन थीटा के। और यहाँ टीडी किसके समानुपाती है, बराबर I square into by 2 into D L by D theta. समझ लीजिए एक बार, बहुत जगह नहीं रहता ये सब चीज़ें। तो अब देखिए, अब अगर आप कहते हैं कि साइन थीटा किसके प्रोपोर्शनल होता है जी, हमेशा थीटा। अगर थीटा बढ़ेगा तो साइन थीटा का मान ओवरऑल बढ़ता है कि नहीं, साइन 0 0, साइन 45 बढ़ता है, साइन 90 1 हो जाता है। तो जिस तरीके से थीटा का मान बढ़ता है, साइन थीटा का भी ओवरऑल मान क्या होता है, हमेशा बढ़ता है। तो मैं यहाँ टीसी के जगह पे प्रोपोर्शनल में लिख सकता हूँ क्या, TC proportional to theta, TC proportional to theta. अगर टीसी प्रोपोर्शनल टू थीटा हो गया और ये इधर का है तो क्या हो गया, ये दोनों को बराबर जब करूँगा, टीसी को बराबर करूँगा इसके, तो थीटा प्रोपोर्शनल टू फिर क्या आ गया, I square by 2 into D L by D theta. तो ये आपको किसके लिए हो गया, ये आपका जो हो गया आपका Attraction type के लिए भी हो गया, तब भी हो गया क्या, थीटा किसके समानुपाती है, देखिए तो थीटा समानुपाती है करंट के स्क्वायर का, दिख रहा है ना, थीटा किसके समानुपाती है, करंट के स्क्वायर का। तो इसीलिए एमआई में हमेशा एक्सप्रेशन जो होता है वो थीटा हमेशा प्रोपोर्शनल दिखाया जाता है आई स्क्वायर। हालांकि एग्जैक्ट प्रोपोर्शनल स्क्वायर के नहीं होते, यहाँ पे काफ़ी अगर आप ज़्यादा आप स्टडी करोगे तो एग्जैक्ट प्रोपोर्शन I square के नहीं होते, लेकिन इन जनरल हम स्टडी करते हैं theta is proportional to I square. तो ये था रिगार्डिंग डेवलपमेंट ऑफ टॉर्क। तो टॉर्क ओके, तो अब इसका थोड़ा सा एडवांटेज और ड्रॉबैक को देख लेते हैं, क्या होता है एडवांटेज, क्या है इसके ड्रॉबैक्स। ध्यान रखें ये जो पॉइंट है बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जामों में डायरेक्ट पूछे जाते हैं इसके डिफ्लेक्टिंग टॉर्क का। ये जनरल क्वेश्चन था जो हम पहले भी किए थे, है ना, तो ये ध्यान रखना I square by 2 dL by d theta, है ना। और यही अगर उसके लिए बात की जाए आपका वाट मीटर में तो I1 I2 हो जाता है, तो चीज़ अलग है, लेकिन ये स्टैंडर्ड है, है ना। अगर वहाँ के भी आमीटर वोल्ट मीटर की बात की जाए तो I square by 2 ही आया था dL by d theta. और वहाँ के और आगे टॉर्क का एक्सप्रेशन किए थे दो अलग अलग वाइंडिंग के रिगार्डिंग, है ना, दो अलग अलग वाइंडिंग के रिगार्डिंग, तो वहाँ पे क्या गया था, यहाँ पे मुझ दो वाइंडिंग में एल का मान अलग अलग था। ओके, तो यहाँ पे देखिए अब इसका एडवांटेज और ड्रॉबैक देख लेते हैं एमआई टाइप के इंस्ट्रूमेंट का, है ना। और एक चीज़ और ध्यान रखना, इस फॉर्मूला को ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत एग्जाम में पूछा जाता है I square by 2 dL by d theta. ये हम वहाँ भी यूज किए थे ईडी टाइप इंस्ट्रूमेंट में, लेकिन ईडी टाइप में इसको एल को और एलिब्रेट किए थे क्योंकि वहाँ पे L1 plus L2 plus 2M था, दो कॉइल थे, यहाँ पे कॉइल की संख्या एक है तो यहाँ पे यही रह जाता है। वहाँ पे क्या हो गया था finally I square by I square into dm by d theta हो गया था, है ना। लेकिन यहाँ पे I square by 2 into dL by d theta है, ठीक है ना, ये चीज़ का ध्यान रहे आपको। चलिए अगर इसके लिए बोला जाए तो क्या क्या इसके एडवांटेज है। It is used for panel application, panel type के एप्लीकेशन के लिए सबसे ज़्यादा इसी का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है ना। ऐसे पैनल टाइप के एप्लीकेशन के लिए सस्ता भी पड़ता है। उसके बाद no need supply through spring, यहाँ पे स्प्रिंग के थ्रू सप्लाई देने की कोई जरूरत है क्या? चाहे स्प्रिंग भी यूज हुआ है पर इसके थ्रू सप्लाई देने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि जो वाइंडिंग एक ही है वो अस्थिर रहता है हमेशा, तो अस्थिर में आराम से कनेक्शन दे देते हैं, स्प्रिंग के थ्रू कनेक्शन देने की कोई जरूरत ही नहीं, क्योंकि स्प्रिंग वाला जहाँ पे कनेक्ट होगा वहाँ पे कोई कॉइल तो होता नहीं है, ठीक है ना। तो एक चीज और एडवांटेज हो गया, चीपर होते हैं, सस्ता होता है। It is suitable for zero से यानी डीसी वैल्यू से एसी के 150 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी के लिए, 125 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी के लिए बेस्ट है। यानी एसी तो अपन 50 मापते हैं तो और ज़्यादा कर लो कितना भी, तो 125 के लिए सूटेबल है, ये भी होता है। उसके बाद it measure AC और डीसी ये दोनों को मापता है, यानी आरएमएस और एवरेज दोनों वैल्यू मापता है। डिसएडवांटेज क्या है, स्केल क्या है, नॉन लीनियर, यानी थीटा किसके प्रोपोर्शनल होता है, स्क्वायर का। ये बहुत बड़ा ड्रॉबैक होता है किसी भी इंस्ट्रूमेंट के लिए। इंस्ट्रूमेंट हमेशा कैसा होना चाहिए, लीनियर। Not more accurate, ये मोर एक्यूरेट नहीं होते हैं, that is less accurate होता है। कैसा होता है, लेस एक्यूरेट, लेस सेंसिटिव, लेकिन सस्ता होता है तो सबसे ज़्यादा यूज किए जाते हैं। High magnetic current, High magnitude current can't measure, ज़्यादा करंट के मैग्नीट्यूड को ये नहीं मापता ड्यू टू मैग्नेटिक सेचुरेशन, क्योंकि आयरन पीस है तो उसमें मैग्नेटिक सेचुरेशन होने लगता है, उससे बचने के लिए हम कहते हैं कि हाई करंट के वैल्यू को नहीं मापते। और यहाँ पे एक चीज़ और बात है, यहाँ पे क्या कहता है, error occur due to eddy and hysteresis loss, यानी कहता है कि एडी और हिस्ट्रेसिस लॉस भी होते हैं इसमें, और होना भी चाहिए, क्योंकि जब एसी आप डीसी में देते हैं तो क्या होता है, एक बार थोड़ा अमाउंट में लॉसेस होता है और कोर से होके आपका फ्लक्स गुजरने लगता है। लेकिन जब आप क्या करोगे, एसी की बात करते हो, एसी में ज़्यादा लॉसेस क्रिएट हो जाता है, और जहाँ पे चूंकि आयरन पीस है यहाँ भी, तो आयरन पीस है तो एडी करंट और हिस्ट्रेसिस लॉस तो एग्जिस्ट करेगा ही करेगा, तो यहाँ पे इसके कारण भी एरर देखा जाता है। तो ये कुछ आपके इसके रिगार्डिंग टर्म थे, और एक दो टर्म है जिसको मैं आपको डिस्कस करता हूँ। ओके गाइस, तो यहाँ पे अब हम देखते हैं कि रेंज एक्सटेंशन की अगर कई बार बात कर लेता है, बस ये रिजल्ट एग्जाम में पूछे जाते हैं, पर थोड़ा समझ लीजिएगा, ये रिजल्ट के बारे में खाली पूछा जाता है, पर आप इसको समझिए। रेंज एक्सटेंशन करना, मान लो कम रेटिंग आपने बनाया, रेंज बढ़ाना है, जिसको पीएमएमसी में हमने बहुत अच्छे से देखा। तो ये मान लो मीटर है, ये क्या है हमारा मीटर है, ये अगर मीटर है जिसका खुद का रेजिस्टेंस होगा, और चूंकि इंडक्टेंस है तो यहाँ पे क्या होगा, एल भी होगा, इंडक्टिव पार्ट है तो कॉइल है तो यहाँ LM होगा। ये है कब, जब बिफोर एक्सटेंशन, जब आपने रेंज एक्सटेंशन नहीं किया तो MI को ऐसे बनाएंगे, लेकिन जब आपने रेंज एक्सटेंशन कर दिया, आफ्टर रेंज एक्सटेंशन की अगर बात की जाए तो क्या होता है, हमेशा करंट अमीटर के लिए बात की गई है, तो अमीटर में हमेशा शंट में वायर लगाते हैं, तो शंट में एक वायर लगाइए जिसमें एक ऐसा शंट में कॉइल यूज कीजिए जिसका रेजिस्टेंस भी हो और क्या हो, इंडक्टेंस भी हो। यहाँ पे कैसा यूज कीजिए, एक शंट में कॉइल ऐसा यूज कीजिए, कॉइल जिसमें LSH भी हो और RSH भी हो। कॉइल होगा तो उसमें क्या होगा, आपका रेजिस्टिव पार्ट होगा ही। शंट में वायर आपने जोड़ दिया। अब कहता है कि ये ऐसे जोड़िए, शंट में ऐसे जोड़िए ताकि इसका टाइम कांस्टेंट इसका टाइम कांस्टेंट आपस में हमें सब बराबर हो। बहुत इंपॉर्टेंट टर्म यही होता है इस चीज़ के लिए कि इसका टाइम कांस्टेंट और इसका टाइम कांस्टेंट हमेशा क्या हो, आपस में बराबर हो। इसका मतलब टाइम कांस्टेंट अगर मीटर का बोले तो क्या होता है, L by R, L बटा आर, तो यहाँ RM। इसका टाइम कांस्टेंट जो बोले हैं आपने, इसका टाइम कांस्टेंट क्या होगा, अगर शंट की बात करें तो क्या होगा, LSH बटा RSH। बस यही एक important term, time constant should be same. जब भी रेंज एक्सटेंशन किया जाएगा तो बोला जाता है time constant should be same, किसके लिए, एमीटर के लिए, ये ध्यान रखना है। तो टाइम कांस्टेंट क्या होता है आपको हमने सर्किट थ्योरी में करा रखा है लास्ट के लेक्चर में, है ना। तो टाइम कांस्टेंट की अगर बात की जाए तो टाइम कांस्टेंट दोनों का बराबर होना चाहिए for range extension of ammeter, ये हमेशा दिमाग में रहे, ठीक है। ऑब्जेक्टिव ये भी पूछ सकता है, for range extension of ammeter time constant should be क्या होना चाहिए, इक्वल, किसके लिए, मीटर का और जो एक्सटेंडेड आपने वायर यूज किया है शंट में, ठीक है ना, कॉइल, ठीक है। तो ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ से क्या निकल के आएगा, यहाँ से देखिए LM मीटर का बटा ये चीज़ RM बराबर क्या होगा, LSH बटा RSH। और इसको कोई आगे बढ़ाए दे तो इक्वेशन के बाद देखने को मिल सकता है LM by LSH बराबर क्या होगा, RM by RSH। ये भी देखने को मिल सकता है। यानी अगर कई बार आपको एक्सप्रेशन पूछ दे कि जब आपका ये रेंज एक्सटेंशन किया गया तो LM by LSH का रेशियो क्या होगा, LM by LSH का रेशियो, देखिए LM by LSH का रेशियो क्या होगा, तो आप तुरंत जवाब देंगे। इसका रेशियो अगर पूछेगा तो आप तुरंत जवाब देंगे क्या, RM by RSH होगा, RM by RSH होगा। देखिए निकला है कि नहीं, LM by LSH बराबर क्या होगा, RM by RSH। तो ये दिमाग में रखना है। ये क्यों आया, क्योंकि टाइम कांस्टेंट बराबर होता है, बराबर क्यों करना पड़ता है, रेंज एक्सटेंशन अगर करना है तो ये चीज़ें ध्यान रहे यहाँ पे। तो कभी भी अगर पूछ दे कि RM by RSH को क्या लिखा जाएगा for range extension of ammeter, तो हम कहेंगे RM by RSH लिखना है, RM by RSH को लिखना है LM by LSH। Clear. LM meter का इंडक्टेंस बटे आपका शंट जो आपने यूज किया है। तो ये रिगार्डिंग एमीटर था, बहुत इंपॉर्टेंट टर्म था ये, ठीक है ना। ऐसे ही इसमें ये पूछे जाते हैं। तब समझिए वोल्ट मीटर में भी रेंज एक्सटेंशन करना है तो क्या करते हैं हमेशा, वोल्टेज की इतना में मान लीजिए इसका रेजिस्टेंस ये है, इसका इंडक्टेंस ये है, लेकिन इतने में काम नहीं चलेगा, और रेंज बढ़ाना है तो इसमें सीरीज में ही और ज़्यादा रेजिस्टेंस वैल्यू जोड़ देंगे ताकि इससे होकर ज़्यादा करंट ना गुजरे। तो इसीलिए जब भी इसमें रेंज एक्सटेंशन किया जाता है, यहाँ से ध्यान रहे, रेंज एक्सटेंशन जब भी किया जाता है इसके सीरीज में रेजिस्टेंस तो जोड़ेंगे ही, साथ के साथ इस इंस्ट्रूमेंट में बढ़िया कैलिब्रेशन रखने के लिए क्या किया जाता है, इसके शंट में एक कैपेसिटर यूज किया जाता है, ठीक है। ये सीरीज में तो जोड़ा ही जाएगा, क्लियर, वो तो हर इंस्ट्रूमेंट में होगा, अगर वोल्टमीटर होगा तो हमेशा उसके सीरीज में जोड़ा जाएगा। लेकिन इसको बेहतर बनाने के लिए हमेशा क्या करते हैं, इसके सी इसके पैरेलल में जोड़ते हैं। और पूछा जाता है कि इसका सी का मान कितना जोड़ा जाता है, तो सी का मान हमेशा होना चाहिए उस मीटर का इंडक्टेंस, ये मीटर का इंडक्टेंस भागा जो उसके सीरीज में आपने एडिशनल लगाया है RSC, जिसका मान बहुत ज़्यादा होगा उसका स्क्वायर। ये बहुत सी बराबर LM by are का स्क्वायर, और यहाँ पे time constant should be same. तो ये इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट थे रिगार्डिंग MI type के इंस्ट्रूमेंट, ठीक है ना। तो चलिए आज के लिए इतना ही। I hope कि समझता हूँ कि सब चीज़ क्लियर रहा होगा। अब तीनों इंस्ट्रूमेंट के बेस पे हम न्यूमेरिकल और ऑब्जेक्टिव करेंगे तो हमको बहुत अच्छा होगा बनाने के लिए, और उसके बाद फिर आगे चीज़ों को देखते रहेंगे। ओके गाइस, तो आज के लिए इतना ही। Good luck, have a nice day.